एक और क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए कहता है कंपनी का एनुअल फिक्स कॉस्ट चौदह लाख रुपए है। क्वेश्चन ने फिक्स कॉस्ट दे दिया चौदह lakh. In 2004 sales amounting साठ लाख रुपए। सर सेल्स जो है वो है सर साठ लाख रुपए। कंपेयर विद 45 तीन, 2003 में भैया कम सेल्स हुआ था। प्रॉफिट 2004 का 420, ओ माय गॉड, प्रॉफिट जी 420, हायर देन 2003 जो कि ज्यादा ही होगा। आपको बताना at what level sales does company break even. ठीक है सर, ब्रेक इवन के लिए हमें क्या चाहिए? ब्रेक इवन पॉइंट के लिए आपको अच्छे से पता है सर, आप लोगे fix cost divided by PVR ले लेंगे। तो सर पहले पीवीआर निकालते हैं। तो पीवीआर क्या होता है सर? सर पीवीआर क्या होता है, इससे करते हैं सर। पीवीआर जो होता है ना वो होता है सेल्स माइनस में वीसी, या फिर मैं सिंपल सी बात कहूँ PVR contribution divided by sales into में हंड्रेड। ये तो इतने सारे सीख चुके हैं। अब कंट्रीब्यूशन कैसे निकालेंगे सर? फिक्स कॉस्ट और प्रॉफिट। कंट्रीब्यूशन होता है contribution is equal to fix cost यानी चौदह लाख प्लस में प्रॉफिट चार बीस, तो ये आ गया सर अठारह लाख बीस हजार रुपये, ये आ गया कंट्रीब्यूशन। तो इसकी मदद से हम यहाँ पे निकाल पाएंगे। तो हम क्या करें, क्योंकि ये तो पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। एनीवेज इसको मिटा देते हैं अभी, पहले हम कंट्रीब्यूशन निकाल लेते हैं। तो पीवीआर आ जाएगा sir, PVR is equal to अठारह लाख बीस हज़ार डिवाइडेड बाय सिक्सटी लाख इंटू में हंड्रेड। देखते हैं पीवीआर क्या आता है। डिवाइडेड बाय सिक्सटी लाख इंटू में hundred, thirty point three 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 ये आ गया। फिर से चेक कर ले, चौदह चार अठारह बीस डिवाइडेड सिक्सटी, ठीक है सर। अब निकालते हैं हम जो पूछा था break even point. Sir break even point fix cost क्या है क्वेश्चन में पता था चौदह लाख, पीवीआर क्या है zero point three जीरो थ्री, तो चौदह लाख डिवाइड पॉइंट थ्री जीरो थ्री, ये आ गया sir forty six two zero four six two, छियालीस लाख बीस हज़ार चार सौ बासठ रुपये, forty six lakh twenty thousand four sixty two rupees आ गया हमारा। पहला point done. Second, determine the profit and loss. अगर हमारा प्री कास्ट सेल्स हमने बोला कि अस्सी लाख का हो, very very simple sir, sales कितने का चाह रहे हो आप? अस्सी लाख का। सर वीसी कितना होगा? तो पीवी का उल्टा सौ माइनस में thirty point three three three, तो सिक्सटी नाइन होगा। मैं मान लेता हूँ कि भाई सत्तर ही होगा, मोटा मोटी अंदाज़ा लग जाएगा ना, इंटू में सत्तर, तो ये आ जाएगा छप्पन लाख। और एफसी क्या होगा सर? एफसी होगा हमारा चौदह लाख। बता दो प्रॉफिट, छप्पन लाख प्लस चौदह लाख दस लाख, ये हमारा profit. Clear? Clear sir. If sales reduce selling price, अगर हमारा सेलिंग प्राइस रिड्यूस हो जाए दो हज़ार पाँच में टेन परसेंट से, एक मिनट, ये चार और पाँच था, चार तीन चार चल रहा है, ये पाँच कहाँ से आ गया? What is the company desire, अच्छा अगले साल की बता रहा है कि अगर दो हज़ार पाँच में दस परसेंट का हमारा हो जाए तो desire to earn same profit in two thousand four, जो दो हज़ार चार में हम प्रॉफिट कमा रहे थे यानी चार सौ बीस ही प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, तो हमें सेल्स कितना करना पड़ेगा? हमारा सेलिंग प्राइस रिड्यूस हो जाएगा कितने से सर? सेल्स रिड्यूस हो जाएगा हमारा। अब यहाँ पे सेलिंग प्राइस की बात कर रहा है, सेल्स नहीं कर रहा, बहुत बखूबी से ध्यान रखिएगा। सेलिंग प्राइस की बात हो रही है तो सेलिंग प्राइस चेंज होगा तो कंट्रीब्यूशन भी चेंज हो जाएगा। तो सर सेलिंग प्राइस टेन परसेंट से रिड्यूस होगा। अगले पेज पे चलते हैं सर। पहले जो हमारा सेल्स था ना वो था साठ लाख, इसमें से टेन परसेंट का रिडक्शन लग जाएगा सर, तो साठ लाख पे टेन परसेंट का रिडक्शन छः लाख, तो हमारा चौवन लाख ही सेल हो पाएगा। लेकिन सर वेरिएबल कॉस्ट जो पहले था ना वही रहने वाला है सत्तर परसेंट, तो सत्तर परसेंट था हमारा साठ लाख का सेवेंटी परसेंट यानी बयालीस लाख, पहले भी बयालीस लाख वेरिएबल, अब भी। तो सर न्यू कंट्रीब्यूशन जो आएगा ना माइनस में चौवन लाख, ये आ जाएगा एक लाख बीस हज़ार। समझ रहे हैं बात को? न्यू कंट्रीब्यूशन आ गया एक लाख बीस हज़ार। अगर न्यू कंट्रीब्यूशन एक बीस आ गया तो सर जो पीवीआर आ जाएगा ना, पीवीआर आ जाएगा वन ट्वेंटी और डिवाइडेड बाय एक बीस या बारह, एक बार मैं दोबारा कर लेता हूँ, चौवन लाख माइनस में बयालीस लाख, बारह लाख है सर, ये बारह लाख है, मिस्टेक। डिवाइडेड बाय क्या कर देंगे हम, पीवीआर। पीवीआर के लिए सेल्स, सेल्स कितने का है सर, अब चौवन लाख का सेल होगा, तो एक बीस डिवाइडेड बाय चौवन लाख, तो सर ये बाईस परसेंट आ गया, twenty two point two two two, that's it. अब इसने कहा डिज़ायर प्रॉफिट आ जाओ सर, इसको सेल्स बता दो जब फिक्स कॉस्ट प्लस में प्रॉफिट जो चाहता है डिवाइडेड बाय पीवीआर, तो सर फिक्स कॉस्ट तो हमारा वही रहेगा चौदह लाख, प्रॉफिट जो चाहता है वो है चार बीस, पीछे का याद है आप सभी के पास बुक होगा, पीवीआर है zero point two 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 सोन चलते जाओ, तो चौदह लाख प्लस बयालीस lakh divided by point two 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 end तक कर दिया। तो सर ये आ गया हमारा, हमें सेल करना पड़ेगा पच्चीस लाख, कितने हो गए, दो चार पाँच दो सात दो पचपन, कितने ज़ीरो हो गए, दो चार पाँच, तो सर ये सेल करना पड़ेगा। दो करोड़ पचपन लाख का अगर सेल करेंगे तो हमारे प्रॉफिट पे प्रभाव नहीं पड़ेगा। सिर्फ दस परसेंट के रिडक्शन से देखो, दस परसेंट के रिडक्शन से कितना, इसको अगर प्रूव करना है तो प्रूव भी आप इधर कर सकते हो वेरिएबल कॉस्ट वगैरह लेके। सर एक और क्वेश्चन, इसको भी नोट करिए। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, ये मैंने सेल्स प्रेजेंट लेवल से माना है। कुछ लोग कह सकते हैं सर जो ये वाला पॉइंट आया है इस पे से करके दिखाओ, तो अस्सी लाख से भी आप करके इसी तरीके से दिखा सकते हो, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो सब कुछ बदल जाएगा, अस्सी लाख से ना करोगे तो हर चीज़ें बदल जाएगी। अस्सी लाख से करोगे तो आपका कंट्रीब्यूशन कुछ और आ जाएगा। जैसे सर अस्सी लाख यानी आपका हो जाएगा टेन परसेंट माइनस, तो बहत्तर लाख हो जाएगा। और सर यहाँ पे सेवेंटी परसेंट छप्पन लाख माइनस कर दोगे, सोलह लाख डिवाइडेड बाय बहत्तर लाख। तो ऐसे सिचुएशन में आपका कुछ अगेन वही रेशियो रहने वाला है। तो चलिए इसको भी नोट कर लीजिए।